बिगुल बज चुका है। लोकसभा चुनाव 2024 का ऐलान हो चुका है। प्रधानमंत्री की कुर्सी पर चुनाव किस किस दिन और कितने फेजों में होंगे, उन चीजों का भी ऐलान हो गया है। लोकसभा चुनाव 2024 की तारीखों का ऐलान हो चुका है और ऐसे में चुनाव कितने फेज में होंगे और वोट कब कब पड़ेंगे और इस बार चुनावों में क्या खास है, आपके लिए जानना बेहद जरूरी है। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि लोकसभा के साथ चार राज्य आंध्र प्रदेश, ओडिशा, अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम के विधानसभा चुनावों की तारीखें भी जारी कर दी गई हैं। लोकसभा की 543 सीटों पर सात फेज में इस बार वोटिंग की जाएगी। तारीखों की घोषणा के साथ ही देश भर में आदर्श आचार संहिता भी लागू कर दी गई है। तो चलिए सबसे पहले आपको बताते हैं कि कब कब वोट पड़ेंगे। पहला चरण 19 अप्रैल को होने वाला है, वहीं दूसरे चरण की तारीख 26 अप्रैल रखी गई है। तीसरे चरण में वोटिंग 7 मई को और चौथे चरण में वोटिंग 13 मई को की जाएगी। साथ ही साथ पांचवें चरण में 20 मई और छठा चरण 25 मई को किया जाएगा और आखिरी चरण यानी कि सातवें चरण में वोटिंग 1 जून को होगी और इसके बाद मतगणना और रिजल्ट 4 जून को जारी होगा और उसी दिन पता चल जाएगा कि कौन होगा लोकसभा 2024 में जीतने वाला, कौन होगा प्रधानमंत्री की कुर्सी पर बैठने वाला। लेकिन ये भी आपके लिए जानना इस वक्त बेहद जरूरी है कि इस बार चुनावों में क्या-क्या खास है। सबसे खास बात इस चुनाव की ये है कि आप नो योर कैंडिडेट यानी कि केवाईसी ऐप पर जाकर उम्मीदवार के क्रिमिनल बैकग्राउंड के बारे में पूरी जानकारी ले सकते हैं। ऐसे ही सीविजिल ऐप पर वोटिंग से जुड़ी शिकायत भी आप कर सकते हैं। चुनाव की तारीखों के ऐलान से पहले मुख्य चुनाव आयुक्त ने कहा कि जनता चुनाव को लेकर अपनी शिकायत बड़ी आसानी से इस बार दर्ज करा सकती है। उन्होंने आगे बताया कि जनता को बस सीविजिल ऐप पर जाकर फोटो खींचकर अपलोड करना है, उसके बाद 100 मिनट के अंदर ही आपकी समस्या हल कर दी जाएगी। चुनाव आयोग आपको बता दे कि बहुत सारे वोटर्स की भी जानकारी इस बार दी है। ऐसे ही अगर आप ज़्यादा उम्र के हैं, आप बुजुर्ग हो चुके हैं, तो आपके घर पर आकर ही आपसे वोट लिया जाएगा। उन विकलांग लोगों के साथ भी ऐसे ही किया जाएगा जिनकी विकलांगता 40% से अधिक है। बुजुर्ग लोग और विकलांग लोग घर पर आसानी से बैठकर इस बार वोट डाल सकेंगे। 10.5 लाख इस बार पोलिंग बूथ बनाए जाएंगे। चुनाव के लिए 1.5 करोड़ अधिकारी और सुरक्षा कर्मी भी तैनात होंगे। साथ ही साथ 55 लाख ईवीएम मशीन और 4 गाड़ियों की व्यवस्था है। इस बार 1.8 करोड़ ऐसे वोटर्स हैं जो पहली बार वोट करने जा रहे हैं। तो ऐसे में आपका जानना बेहद ज़रूरी था कि 7 फेज में चुनाव कब कब होंगे। साथ ही साथ चुनाव आयोग ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सारी जानकारी दी है। उन्होंने बताया है कि अगर आप या आपको कोई भी पैसों का लालच देकर उम्मीदवार आपसे वोट खरीदता है तो आप उसकी आसानी से शिकायत कर सकते हैं। आप बुजुर्ग हैं तो आपके घर पर वोट पड़ेगा, आप अभी से ही अपना नाम अपने आसपास की मतगणना लिस्ट में दाखिल करवा सकते हैं और आज से ही आचार संहिता लागू हो गई है और सात फेज में ये चुनाव करवाए जाएंगे, जिनका रिजल्ट चार जून को आएगा। पता चल जाएगा चार जून को कि देश का प्रधानमंत्री कौन होगा। इस बार प्रधानमंत्री की रेस में कौन सी पार्टी सबसे आगे चलेगी, कौन इस बार प्रधानमंत्री के तख्त पर बैठेगा, चार जून को पता चल जाएगा। आपको क्या लग रहा है इस बार प्रधानमंत्री की कुर्सी की लड़ाई कौन जीत सकता है? हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और इसी तरह जुड़े रहिए NewsBook के साथ।